हो चुका है आगाज रन का, युग बदलने की तैयारी और जीत उसी का होगा जिसका संघर्ष जारी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ मस्त है, स्वस्थ हैं और पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त करें। जी हाँ दोस्तों, आगाज शुरू हो चुका है रन का और ये आप लोगों को वीकली टेस्ट से हो चुका है और इसी से आगे बढ़कर आप लोग का अर्धवार्षिक परीक्षा होगा, फिर प्री बोर्ड होगा, फिर वार्षिक परीक्षा होगा। तैयारी में जुड़िए। देखिए प्री बोर्ड का क्वेश्चन ऐसा नहीं कि आपको बोर्ड एग्जाम पूछा नहीं जाएगा, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और वो बोर्ड एग्जाम में भी आएंगे बहुत सारे क्वेश्चन में से। तो इसकी तैयारी करते करते आप लोग बोर्ड एग्जाम का अच्छा तैयारी हो जाएगा। चलिए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस लेकर आए जो Jac Board का ऑफिशियल क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन को देखिए और सबसे बड़ा चीज समझिए, क्योंकि समझेंगे ना तो क्वेश्चन भैया कोई भी देंगे फोड़ के रख देंगे आप लोग, ठीक है। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को, ठीक। और आप लोग पढ़ रहे हो कि नहीं कमेंट करके जरूर बोलना, क्योंकि पढ़ना जरूरी है। अभी एग्जाम धीरे धीरे करके आपका नज़दीक आ रहा है, ठीक। और लाइव टेस्ट भी आप लोग का ट्राई करते हैं, आ, कल से आप लोग का शुरू कर रहे हैं, ठीक, यूट्यूब में। तो सभी दोस्तों को शेयर जरूर कर देना, क्लास टेन के जितने सभी विद्यार्थी सभी को वीडियो शेयर करना ताकि सभी लोग उसको देख पाएँ और लाइव टेस्ट में भाग ले पाएँ। चलिए सवालों को देखते हैं क्या क्या सवाल है इसमें, ठीक। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल आप लोगों का कि प्रकाश की किरणें गमन करती है। आपको पता है प्रकाश बिल्कुल सीधी रेखा में गमन करती है, बिल्कुल ऐसे ऐसे प्रकाश थोड़ी गमन करती है, याद रखिएगा प्रकाश बिल्कुल सीधी रेखा में गमन करती है, यानी कि सीधी रेखा में, straight line, light travels in straight line, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। नेक्स्ट, निर्वात में प्रकाश की चाल। निर्वात में प्रकाश की चाल दोस्तों होती है three into ten to the power eight metre per second, that is option number A बिल्कुल सही आंसर को बिल्कुल सही हो जाएगा। Speed of light in vacuum कितना हो जाएगा? थ्री इंटू दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड। स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी, देखो स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी लगभग कितना सामने हम लोग किसी वस्तु को रखें आंख से कि हम लोग वस्तु को स्पष्ट देख पाएंगे, तो ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम पूछा, याद रखिएगा। ये होता है 25 सेंटीमीटर, तो यानी ऑप्शन नंबर ख इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, 25 सेंटीमीटर। देखिए दोस्तों इस बार टेस्ट में आप लोग का ये चैप्टर एक एक्स्ट्रा ऐड हुआ है, ठीक है। पिछली बार ये चैप्टर नहीं पूछा गया था, लेकिन इस बार इस चैप्टर से सवाल पूछा जाएगा। मानव नेत्र और रंग बिरंगा संसार से। धारा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? धारा मापने वाले यंत्र को क्या बोलते हैं दोस्तों? ठीक है, तो धारा मापने वाले यंत्र को बोलते हैं आमीटर बोलो या एमीटर बोलो, यानी ऑप्शन नंबर क जो है बिल्कुल आप लोगों का सही उत्तर हो जाएगा। धारा किससे मापते हैं? आमीटर से, याद रखिएगा। ये भी सवाल पूछ सकता है कि विभवांतर को किससे मापते हैं, विभवांतर मापने वाले यंत्र क्या है, तो उसको मापते हैं वोल्ट मीटर से, समझ गए ना। और धारा का ऐसा मात्रक याद रखिएगा, धारा का ऐसा मात्रक एम्पियर होता है, जिसको हम लोग ए से डिनोट करते हैं, किससे? ए से। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। V बटे आई का अनुपात कहलाता है, तो आप लोग ओम्स लॉ पढ़े होंगे। ओम्स लॉ में हम लोग का होता है ना V equal to I R, ये होता है, ध्यान से देखो V equal to I R, बस ये फॉर्मूला याद रखना है, हो गया। V बटे आई करो, V बटे आई करेंगे तो उधर क्या बचेगा, उधर आर बचेगा, यानी V बटे आई का जो अनुपात है उसे हम लोग क्या कहेंगे, आर कहेंगे। आर बोले तो प्रतिरोध। जी हाँ दोस्तों, प्रतिरोध मतलब धारा में जो रुकावट उत्पन्न होता है ना, अब आप लोगों के मन में सवाल आएगा सर प्रतिरोध क्या है, तो ध्यान से सुन लीजिए। प्रतिरोध मतलब जो धारा बहता है उसमें जो रुकावट उत्पन्न होती है ना, उसे हम लोग प्रतिरोध बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेजिस्टेंस, रुकावटें।
अगला प्रश्न है दोस्तों केमिस्ट्री किससे है, देखिए क्या बोला है, एक अभिक्रिया दे दिया है F E two O three जो कि फेरस ऑक्साइड है, ये एल्युमिनियम से अभिक्रिया कर रहा है, ठीक है, और क्या बना रहा है, A L two O three और एफ ई बना रहा है। दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है, तो ध्यान से अगर आप लोग देखेंगे तो पाएंगे क्या, देखिए एल्युमिनियम जो है आयरन से ज़्यादा अभिक्रियाशील है, यानी एल्युमिनियम क्या करेगा, आयरन को उसके विलयन से विस्थापित कर देगा, ठीक है, यानी क्या कर लेगा अब A L two O three हो जाएगा और एफ ई को बेचारा अकेला छोड़ देगा। तो क्या हुआ यहाँ पर, कहानी क्या हुआ, कहानी ये हुआ कि एल्युमिनियम जो है एफ ई को हटा दे रहा है उसके विलयन से, मतलब विस्थापित कर दे रहा है उसके विलयन से। भैया विस्थापित करेगा तो विस्थापन रिएक्शन होगा, तो विस्थापन रिएक्शन कहाँ पर है देख लीजिए, विस्थापन यानी कि विस्थापन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर घ, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ओके, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, अम्ल क्षार और लवण से, बहुत महत्वपूर्ण सवाल देख लो। सिरका में याद रखिएगा एसिटिक अम्ल पाया जाता है। सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, एसिटिक अम्ल पाया जाता है, यानी क बिल्कुल आप लोगों का सही उत्तर हो जाएगा। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, कमेंट में आप लोग एसिटिक अम्ल का सूत्र जरूर बोलना, क्या होगा एसिटिक अम्ल का सूत्र। अगला प्रश्न जिसे आप लोग घर के बिना, जिसके बिना घर का जायका मतलब स्वाद बिगड़ जाता है, ठीक है। अगर कोई आपसे पूछे नहीं ये सवाल कि तुम मुझसे कितना प्यार करते हो, तो बोलना मैं आपको नमक से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। उसको लगा अरे भाई ये तो मेरा बेइज्जती कर रहा है, फिर उसको क्या करना ना, उसको बेइज्जती ठीक करने के लिए उसको बोलना भाई तुम एक दिन उस खाना बिना नमक का खा लो, ठीक है, मतलब समझ रहे हो, तो पता चलेगा नमक का वैल्यू क्या है। तो साधारण नमक का सूत्र याद रखना ही होता है एन ए सी एल, जिसको हम लोग बोलते हैं सोडियम क्लोराइड, ऑप्शन नंबर क हो गया सही जवाब। चलो आगे बढ़ो, चार नंबर, किसी विलयन का पीएच मान पाँच हो क्या होगा, तो विलयन अगर पीएच मान पाँच है तो सात से कम है ना, तो अम्ल हो जाएगा। सात से ज्यादा होता, अगर आठ नौ से दस से चौदह तक कुछ भी होता तो ये क्या होता, क्षार होता। जीरो से सात तक है तो क्या हो जाएगा, जीरो से सात, सात से कम है, ठीक है, मतलब छः तक है तो अम्ल हो जाएगा, सात से कम है तो अम्ल हो जाएगा, पूरा पूरी सात है तो उदासीन हो जाएगा, जैसे कि नमक। समझ गए। C A O C L two यौगिक का प्रचलित नाम क्या है, और ये प्रचलित क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया इसलिए प्रचलित है, और आप लोग प्रचलित नाम भी बोल दो क्या होगा, ये होता है दोस्तों विरंजक चूर्ण, जिसको आप लोग बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर नहीं देखे हो, घर में कभी कभी आपके बाथरूम में देखते हो कभी काई बैठ जाता है, फिसलन हो जाता है, तो घर के मम्मी बोलती है ब्लीचिंग पाउडर ले आना, ठीक है, इसको कोई अपने भाषा में ब्लीचिंग पाउडर भी बोलता है। तो ये हो जाता है ब्लीचिंग पाउडर, जिसका होता है क्या, C A O C L two विरंजक चूर्ण, जिसको हम लोग बोलते हैं। समझ गए। चलिए आगे और कुछ सवालों को हम लोग इसमें देखते हैं जो कि आप लोग एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये तो आप लोग का सब्जेक्टिव है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराएंगे, चिंता मत करो, ठीक है, वो हम डिजिटल बोर्ड में कराएंगे। ये देखिए डिजिटल बोर्ड में कराओ या फिर इसको रिकॉर्ड करेगा स्क्रीन में, कोई <clears throat> फर्क नहीं पड़ता, लाइव टेस्ट लेंगे और डिजिटल बोर्ड में ही आप लोग का लेंगे, ठीक है। चलो कुछ और क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं इस वीडियो में।
दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है फिर से देखिए क्या है, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। उत्तल दर्पण कौन सा प्रतिबिंब बनाता है दोस्तों? तो उत्तल दर्पण हमेशा और हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाता है। बोलेंगे सर कैसे? अरे भाई बाइक चलाए हो आप? सर बाइक चलाए हैं, नहीं चलाए तो बैठे तो पीछे जरूर होंगे। तो आप लोग देखे होंगे वहाँ पर एक दर्पण लगा होता है जिसको आप लोग अपना चेहरा देखते हो। एक्चुअली वो चेहरा देखने के लिए नहीं होता है, पीछे का दृश्य देखने के लिए होता है, ठीक है। वो क्या वही वो होता है उत्तल दर्पण, ठीक है, उत्तल दर्पण का बना होता है वो। तो वो क्या उल्टा दिखाता है क्या? पीछे जो वस्तु आ रहा है, पीछे कोई खड़ा है उल्टा दिखाता है? नहीं, वो हमेशा सीधा दिखाता है। तो याद रखना उत्तल, उत्तल दर्पण हमेशा सीधा और क्या आभासी प्रतिबिंब बनाता है। कैसा? आभासी। आगे बढ़ो, लेंस की शक्ति कैसा मतलब बहुत महत्वपूर्ण है और इस बार एग्जाम के लिए हॉट क्वेश्चन पूछने की प्रबल संभावना है, ठीक है। और बोर्ड एग्जाम के लिए तो हर एक क्वेश्चन सब महत्वपूर्ण है ही आप लोगों के Jac Board का ऑफिशियल क्वेश्चन है। देखो लेंस की शक्ति कैसा मतलब क्या हो जाएगा, इसका होता है डायप्टर। भले गलती से शक्ति देख के वाट मत मार देना वरना आपका वाट लग जाएगा, ठीक है। शक्ति नहीं है, लेंस की शक्ति है, तो लेंस की शक्ति को हम लोग ऐसा मात्र डाईऑप्टर होता है, डॉक्टर मत बोल देना, डायोप्टर होता है, ठीक है। आगे देखो, आंख के रंगीन भाग को क्या बोलते हैं? आपका आंख का जो रंगीन भाग है उसे हम लोग बोलते हैं आइरिस। कौन सा आइरिस? आइरिस या आइरिस, ठीक। नेक्स्ट, प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर कितना कूलम्ब ऋण आवेश होता है? आपको याद रखना है कि प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर एक कूलम्ब में वन पॉइंट सिक्स इंटू दस के पावर माइनस नाइनटीन कूलम्ब आवेश होता है, यानी कि बी नंबर जो ऑप्शन है आपका परम सत्य उत्तर हो जाएगा। इसको मार दो गोली और चलो आगे बढ़ो, खेलो होली। ओम मात्रक है, ओम किसका मात्रक है? तो ओम दोस्तों मात्रक होता है प्रतिरोध का, वही प्रतिरोध जो हम लोग कुछ दिन पहले पढ़े, कुछ दिन में नहीं, कुछ सेकंड पहले, कुछ मिनट पहले, जो धारा में रुकावट उत्पन्न होती है उसी को तो हम लोग बोलते हैं प्रतिरोध, जिसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं? आर से। और ओम इसका ऐसा मात्रक क्या हो गया? ओम। ओम का सूचक क्या होता है पता है? ये होता है सूचक ओम, इस प्रकार से। गोटी देखे हो, गोटी उल्टा कर दो गोटी को, ओम हो जाएगा, ठीक है। शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? और ये सवाल का उत्तर आप लोग कमेंट में करोगे, एक होमवर्क आप लोगों के लिए भी है, इसका आंसर आप लोग कमेंट में करना कि शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया होती है, संयोजन, अपचयन, विस्थापन की वियोजन। फटाफट से कमेंट में डाल देना बच्चों। जल में घुलनशील क्षारक, तो ये क्षार बोलते हैं, जल में घुलनशील क्षारक को क्षार बोलते हैं, याद रखना। अगला प्रश्न, अम्लीय विलयन का पीएच मान, मैंने अभी कहा आप लोग को सात से कम होता है अम्लीय विलयन का पीएच मान, ठीक। और इसके बाद कौन सा धातु, ये चैप्टर आप लोगों का नहीं है धातु वाला, तो यह यहीं तक देख लो। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Jac Board का ऑफिशियल क्वेश्चन है, सभी को शेयर जरूर कर देना ताकि सभी लोगों को इसका लाभ मिले, ठीक है। चलो ये वाला भी देख लो, कुछ फिल इन the blanks इसको देख लो कि व्यक्ति, जो व्यक्ति दूर की वस्तुओं को साफ नहीं देख सकता उसे डैश लेंस का व्यवहार करना चाहिए। सुन लो, दूर की वस्तुओं को साफ नहीं देख सकता मतलब निकट की वस्तु को देख सकता है। क्वेश्चन को जरा समझो ध्यान से, क्या बोल रहा है कि जो दूर की वस्तुओं को साफ साफ नहीं देख सकता है, निकट की वस्तुओं को साफ देख सकता है, इसका मतलब याद रखना, जो निकट की वस्तु को देख सकता है, दूर का वस्तु को नहीं देख सकता, उसे होता है निकट दृष्टि दोष। और उस दोष को ठीक करने के लिए भैया हमें याद रखना, याद से अवतल लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा। कौन सा लेंस? अवतल लेंस, ठीक है। तो जो दूर दृष्टि मतलब निकट दृष्टि जो जो, जो होता है उसे ठीक करने के लिए अवतल लेंस चाहिए। इसमें निकट का वस्तु दिखता है, दूर का वस्तु नहीं दिखता है। चालक में बहने वाली धारा डैश के समानुपाती होता है। चालक में बहने वाली जो धारा है आई, आई किसके प्रोपोर्शनल होता है, किसके समानुपाती है? I directly proportional to V, ठीक है, तभी तो होता है V equal to I R, समझ गए। तो चलने वाली बहने वाली धारा जो होता है विभवांतर, विभवांतर के समानुपाती होता है, ठीक है, विभवांतर के समानुपाती होता है, ठीक है, विभवांतर के समानुपाती होता है। उपचयन एक प्रक्रिया है जिसमें ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है बता दो। उपचयन एक प्रक्रिया है दोस्तों जिसमें ऑक्सीजन का जो अनुपात है ना वो बढ़ता है। और आयनिक यौगिक आप लोग धातु धातु है तो नहीं पढ़ना, याद रखना। उपचयन एक अभिक्रिया है। उपचयन मतलब क्या? ऑक्सीजन का एडिशन, ऑक्सीजन बढ़ जाएगा, हाइड्रोजन घट जाएगा, तो ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का अनुपात बढ़ता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आप लोग एग्जाम के लिए, जो आपके एग्जाम में ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। एक एक क्वेश्चंस को देखिए, सभी दोस्तों को जरूर शेयर करना, और इसी प्रकार और वीडियो चाहते हो तो कमेंट में जरूर बोलना, और वीडियो किस प्रकार का लगा ये भी कमेंट में जरूर बोलना दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों, love you all, thank you love you, अभी इतना ही, फिर नेक्स्ट में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।